हलो दोस्तो, गूड मॉर्निंग, स्वागाती पाफेट से आप सुभी का, MZT एजूकेशन में दोस्तो, आज है 23 फरवरी, आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे 23 फरवरी 2022 के most important current affair के questions के बारे में पूरी वीडियो ध्यास देगेगा, पूरी वीडियो डिटेल में आपको समझाए गई है अगर वीडियो पसंद आएद वीडियो को like और share जरूर कर देना चैनल पर नाया हो, चैनल को subscribe करो, bell icon को press करो आने वाली वीडियो उसका daily notification पाओ इस वीडियो की PDF फाइल और details के साथ quiz मिलेगी आपको हमारे application MZTF पर तो आप Google Play Store पर जाएए और MZTF डाउनलोड कीजिए यही पर से आप PDF डाउनलोड कर सकते हो, quiz के साथ साथ आप e-book भी प्राद कर सकते हो और हमारे वीडियो courses का भी फाइदा उठा सकते हो चलिए बात करते हैं last day के questions की last day मेरा पहला question था आपसे 2008 आमदाबाद सीरियल बं धमाकों की जिम्मेदारी किस आतंकी संगठन ने ली थी तो इंडियार मुजाहिद दीन ने ली थी Beijing Olympic 2022 में मेजबान देश चीन का स्थान middle table में कौन सा रहा तो तीसरा रहा कल Beijing सीथ कालिन उलम्पक पर वीडियो आई हुई है तो उस separate वीडियो को भी देख लीजेगा उससे भी हो सकता है आपको बहुत सारे extra point मिल जाए चलिए बात करते हैं आज के दिन के पहले question पहला question है अपना किस देश ने पूर्वी यूक्रेण में अलगाववादी छेत्रों को स्वतंत्र गोसित किया तो दूस्तो रसिया ने यूक्रेण में जो चल रहा है रसिया यूक्रेण काइसिस काफी दिनों से यहाँ पर दो छेत्रों को अलगाववादी छेत्र गोसित कर दिया है इसको स्वतंत्र गोसित कर दिया है ये दो अलगाववादी छेत्र थे कल इस पर मैंने वीडियो दी हुई थी डीटेल में उसमें समझाया हुआ था देखें ये लुहांग प्रांथ है और एक है दुनस्तक्स तो इसके कुछ छेत्र में देखें पूरा का पूरा छेत्र नहीं लिया गया है सिर्फ कुछ छेत्रों में यहां पर रसिया का कबजा हो गया है रसिया की सेना यहां तक घोसाई है एक्शली में दोस्तों यहां पर पहले से ही प्रो रसियंस रहा करते थे और विद्रो किया करते थे अलगाववादी टाइप की रहा करते थे तो यूक्रेन इन पर लगातार आरोबी लगाता रहा है बहुती समय से कि रसिया इसको हतियार वगरा सप्लाई करता है इन अलगावादियों को लेकिन फिलहाल रसिया ने यहाँ पर कबजा कर लिया यहाँ की सेना यहाँ तक चली आई है और इन दोनों रीजन्स को लुहांस् को स्वतंत्र देश गोशित कर दिया है हाला कि रसिया समयत कुछ देश ही अभी इसको मानिता दिया है बड़े-बड़े जो देश है उन सब ने इसको सिरे से खारिज कर दिया है और इसको मानिता देने से भी इनकार कर दिया है साथीजा सैंक्संस भी लगाने स्टार्ट कर ब्रेटेन ने तो यहां तक कह दिया है कि रस्यापर संक्सन्स लगाए जाएंगे अब और रस्याके जो अरब पती है जो बड़े-बड़े कमपनियां हैं उनके बैंक्स हैं बड़े-बड़े उन सब पर दुस्तो बैल लगादिया जाएगा तो ये सब बैल लगाने की कोशना अभी Britain के Prime Minister Boris Johnson ने की है वहीं अमेरिका के President Joe Biden ने भी कहा हम भी लगाएंगे कुछ बचेगा तो हम भी sanctions लगा देंगे फिलहाल इस मुद्धे पर मैंने आपको कई वीडियोस दी हुई है रसिया और यूक्रेन के conflict पर तो अभी क्या है विवाद इसको समझ लो जो लोग नहीं देखे हो वीडियो देख लेना और अच्छे समझ में आ जाएगा ब्रीफली यहाँ पर मैं बता दे रहा हूँ आपको रूस यूक्रेन के बीच में विवाद सुरू हुआ नाटो को ले करके अगर यहाँ तक नाटो का कबजा हो जाएगा तो इसका मतलब रसिया को और ज़्यादा खत्रा हो जाएगा क्योंकि नाटो का दिपत यहाँ तक आ जाएगा नाटो जब यहाँ तक आ जाएगा तो रसिया के हर मामले में दखलंदाजी करने लगेगा तो इस वज़ा से रसिया नहीं जाता है कि नाटो में सामिल हो यूक्रेन नाटो गाई दबे आपको बताएं 30 देसों का एक संगठन है 1949 में स्थापना हुई थी इसके अलावा इसका हेड़कॉर्टर ब्रुसेल्स में है और इसमें 30 सदस्य देस है एक और देस ये जुड़ना चाह रहा है यूक्रेन लेकिन जुड़ नहीं पा रहा है ठेक है ना तो ये सारी चीज़ें आपको याद अखना नाटो का from North Atlantic Treaty Organization कीव जो है इसकी राज़ानी है राश्टपति है ब्लादी मेर जेलेंस की यूक्रेन के अब रसिया देखलो आप रसिया यहाँ पर है दुनिया का सबसे बड़ा देस है ये मौस्को यहाँ के राज़ानी है मिखाइल भी मिसुस्तिनी यहाँ के प्राइमिनिस्टर ब्लादी मेर पोतिन यहाँ के राश्टपति है रूबल करेंसी है हाला कि यहां की currency लगातार इसकी value गिरती जा रही है इसी tension को ले करके यहां के share market भी बिल्कुल गिर रहे हैं नीचे चलिए आगे देखते हैं हाली में MP में यानि मद्ध्य प्रदेश में खजुराहो निर्ते महुत्सों का कौन सा संस्क्रण आजित हुआ मद्ध्य प्रदेश में खजुराहो डांस फेस्टिबल चल रहा है और बहुत ही पारामपरिक यह फेस्टिबल होता है इसका उद्गाडन किया है वहां के governor मंगु भाई छगन भाई पटेल ने इस साल महिलाओं के लिए सुरक्षित परेटरन को बढ़ावा देने के लिए दिल खोल के घूमो नाम का मैराथन भी सुरू किया गया पांच किलोमेटर लंबाए मैराथन था एक awareness टाइप का ओके तो हिंदुस्तान के दिल में आप सुरक्षित हैं ये नारा भी लगाया गया 48 ये संस्क्रण था खजुराहू निरति महुत्सो खजुराहू जो अस्तल है दोस्तों ये निसको की वर्ड हैटेज साइट में सामिल है इसके अलावार तान सेन विश्व संगीती आयोजित की गई थी ये सभी चीजें आपको याद रखनी है मद्दे परदेश से क्लियर चलिए आगला देखते हैं अब थोड़ सा मंद्य प्रदेश की बारे में पहले जाल लेते हैं मंद्य प्रदेश आप देखोगे तो यहाँ पर मैप में है यह बारत के बिल्कुल मंद्य में है उत्तर प्रदेश से, चतिसगर से, महराष्टरा से, गुजरात से और राजस्थान से अपनो बॉर्डर सेयर करता है भोपाल यहां की राजधानी है, भोपाल में ही भोशताल जील है सिवराज सिंग चौहान, वीजेपी पार्टे से यहां के सीम है, गवर्नर है, मंगू भाई, चगन भाई, पतेल, रवी, वीजेगुमार, मलीमात यहां के हैं, चीप जसेस करें डाएम पर साके सागर जील, भोशताल जील, यह सभी जीले हैं आपर नेसनल पार्क की बात करें, तो माधो नेसनल पार्क, वन विहार नेसनल पार्क, पन्ना टाइगर, रिजर्व, पेंच नेसनल पार्क, संजय नेसनल पार्क, बहुँ सारे यहां पर नेसनल पार्क है 11 नेसनल पार्क के साथ ये भारत में सबसे ज़्यादा नेसनल पार्क वाला राज्य है अच्छा भी पेंच नेसनल पार्क से एक कुश्चन आया था दूस्तों कि पेंच नेसनल पार्क में एक कॉलर वाली नाम से जो जिसका ओफिसल नाम T15 था कॉलर वाली नाम से एक बागिन का निधन हुआ है जिसने 29 साओकों को जम दे करके एक वर्ड रिकार्ड सेट किया है अपने नाम ठीक है तो हलाकि इसका निधन हुआ है अभी तो कॉलर वाली वहां के रिजनल लोग कहते थे इसे और इसका नाम था T15 ठीक है ओफिसल ने याद रखना है पेंच निधनल पार्क में थी क्लियर आगे देखते हैं अगला कुशन है हाली में किसने किसान मोबाइल आप लांज किया तो किसान मोबाइल आप लांज किया है दोस्तों IIT रोड की ने Indian Institute of Technology रोड की ने अभी हाली में किसान नाम का अप लांज किया है ये किसान अप क्या करेगा ये दोस्तों ये अप्लिकेशन जो किर्सक होते हैं जो फार्मर्स होते हैं जो किसान होते हैं उनको जानकारिया देगा कि कैसे आपको किस टाइम पर फसल लगाना चाहिए मौसम कैसा रहेगा आने वाले टाइम पर टीक है तो ये सब चीजों के लिए ये शुरू किया गया है पिछले दिनों में अभी क्या-क्या कुश्चंस आये थे किसान से इसको जान लीजिए अभी दोस्तो भारत सरकार ने फसल भीमा पालिसियों को विद्रित करने के लिए मेरी पॉलिसी मेरा मेरी पॉलिसी मेरे हाथ मेरे हाथ नाम का कैम्पेन सुरू किया था इसके अलावा अभी कृसी network याद होगा आपको पंकज तिरपाथी करसी network ने उनको अपना brand ambassador बनाया था और अभी पूरे भारत में दोस्तों 23 दिसंबर को मनाया गया राष्ट्रिय किसान दिवस क्या मनाया गया राष्ट्रिय किसान दिवस राष्ट्री किसान दिवस मनाया जाता है 23 दिसंबर को ये आप याद रखेंगे ठीक है ना बहुत इंपोर्टनेट है चौधरी चरण सिंग जी की जैनती के अउसर पर ये मनाया जाता है अगला कुछ देखते हैं हाली में टाटा पावर ने अब तटिये पवन परियोजना के विकास के लिए किस से समझोता किया है तो टाटा पावर ने अभी हाली में RWE के साथ समझोता किया है अब तटिये पवन परियोजना के लिए ये आपसोर वाइंड प्रोजेक्ट के लिए अभी हाली में समझोता किया गया है Tata Power और RWE की दोरा RWE दोस्तों एक जर्मनी की कमपनी है तो इसके और इंडिया के Tata Power के साथ में ये समझोता हुआ है क्योंकि भारत चाहता है कि 2030 तक 30 गीगावाट अब तट ये पवन परितिश्थान प्राप्त करे यानि आपसोर वाइंड एनर्जी जो है इसका लक्ष रखा है 30 गीगावाट का 2030 तक का भारत तो इसके लिए जर्मनी की इस कमपनी के साथ समझोता हुआ है Tata Power का Tata Power के बारे में बात करें 1919 में इसके स्थापना हुई थी मुंबई में हेटक्वाटर है और MD और CU है प्रवीर सन्हा अगला कुशन देखते हैं हाले में भारत और किस देश के बीच पूर्वी ब्रिज 6 नाम का वाईशन भ्यास शुरू हुआ एक्चुली में इसे पूर्वी ब्रिज ना कहें ज्यादा बेटर होगा Eastern Bridge अगर कहेंगे तो तो क्या कहेंगे Eastern Bridge 6 नाम का एयर अक्सरसाइज हुआ किसके किसके बीच में भारत और ओमान के बीच में यह अपना प्यारा भारत है यही से आप देखोगी यह रहा जिस्ट ओमान ठीक है यह ओमान है और यह है UAE छोटा सा देश UAE UAE और ओमान में ही तो दोस्तो हुआ था अभी T20 World Cup ठीक है और अभी पिछला वाला IPL भी तो हुआ था ठीक है पेपाल यूज भी कियो होंगे बहुत सारे लोग आपने से ठीक है पेपाल जो है यह एक पेमेंट कंपनी है और जैसे आप यहां पर गूगल पे फोन पे वगरा यूज करते हो ना ऐसे इंटरनेशनल पेमेंट के लिए पेपाल यूज किया जाता है हला कि इंडिया में इसका यूज थोड़ा कम है लेकिन इंटरनेशनल जब पेमेंट करना होता है तो इसका यूज ज्यादा होता है इसके जो फाउंडर्स थे एलन मस्क वगरा इनके बारे में ये पूरा स्टो अपना की थी, हालाकि एलन मस्क बाद में से निकल गए थे यहां से, लेकिन ये सभी फाउंडर्स में थे और इन्हों ने पूरी की पूरी सिलकॉन बैली का पूरा-पूरा सेफ बदल दिया, तो इसमें कैसे क्या चीज हुआ, ये चीजे बताई गई है इस पुस्तक में, और क अगला देखते हैं, भारत की किस महिला करकेटर ने सभी पुरारूपों से सन्याज की खुशना, तो दोस्तो भारत की स्टार बैट्स विमन थी, वी आर वनिता, इन्होंने क्रिकेट के सभी प्रारूपों से सन्याज की खुशना कर दी है, जहां पर आपको दिख रही है, तो इन्होंने अनौन्स कर दिया है कि अब ये इंटरनेशनल क्रिकेट में केसी भी फॉर्मेट में भारतिय टीम का हिस्टा नहीं होगी, यानि T20, ODI और टेस्ट तीनों में, हाला कि ये ODI और T20 ही अभी तर खेली थी, 6 ODI खेली थी और 16 T20 इंटरनेशनल मैचेज इन्होंने खेले थे, करनाटक और बंगाल के लिए ये घहरे लुक क्रिकेट भी खेल चुकी थी, भारतिय मह ICC CBT2, ये बैच चल रहा है, बहुती सांधार तरीके से, इस पर आज जो वीडियो अपलोड हुई है, वो ICC टूनेमेंट्स की हुई है, ICC के कौन-कौन से पिछले 4 सालों में टूनेमेंट्स रहे थे, उसमें क्या-क्या चीज़े हुई, क्या-कौन मैना दमेच, मैना दसर रहे हैं, उनको भी ध्यान रखते चलो, और वीडियो देखते चलो, मैं बार-बार कहरा हूँ, वीडियो लगातार सब लोग देखते चलो, नहीं तो लास्ट में आपके पास उतना टाइम बच नहीं पाएगा, और लास्ट में सिर्फ और सिर्फ रिवेजन करना रहेगा, उस टाइम पर आप केवल PDF से ही पढ़ना चाहोगे तो पूरा अच्छे से तयार होगा नहीं ठीक है अगला दिखते हैं किस राज में भारतिय रेलवे देश का पहला केवल रेल ब्रिज बना रहा है तो दोस्तो भारतिय रेलवे जम्मू कस्मीर में देश का पहला केवल रेल बना रहा है यह कुछ इस प्रकार से है जम्मू कस्मीर में बनाय जा रहा है यह देश का पहला केवल रेल ब्रिज होगा ठीक है ना रेलवे के लिए पहली बार केवल ब्रिज का यूज किया जा रहा है यह रियासी जिले में अंजी नदी पर बनाय जा रहा है जनरली से टावर है उससे भी ज़्यादा यह उचा होगा कुल लंबाई है 433.25 मीटर की इसमें 96 केवल यूज किये जाएंगे तो जम्मू कस्मी मन रहा है देश्ट का पहला केवल रेल प्रेज अगला 22 फरवरी 2022 को मनाये गए विश्व चिंतन दिवस की थीम क्या थी तो जोस्तो 22 22 फरवरी को ही मनाये जाता है उस कुश्चन के इस टाइप को लिख करके लिखावट को दिख करके आप कंफ्यूज मत होईएगा यह 22 फरवरी को ही प्रतेक वर्स मनाये जाता है बस इसकी थीम आपको होता नहीं है इसकी थीम है इस बार की आवर वर्ड आवर इक्वल तो ये दिवस दोस्तो प्रतेक वर्स 22 फरवरी को मना जाता है थिंकिंग के बारे में अवेरनेस फैलाने के लिए कि सही सोचो सबके लिए अच्छा सोचो दुनिया भर में सभी जो गल्स स्काउट्स होते हैं, गल्स गाइड्स होते हैं और गल्ल गुरूप्स होते हैं इनके द्वारा ये मनाया जाता है इसको मनाय जाने के सुरवात 1926 में ही हो गई थी, हाला कि ऑफिसियल मानित्या मिली विश्व चिंतन दिवस के रूप में 1999 को पहले ये चिंतन दिवस के रूप में मनाय जाता था, लेकिन 1999 से विश्व चिंतन दिवस के रूप में ये मनाय जाने लगा अगला हाली में किस पद्म पुरसकार से सम्मानित सकुंतला चौधरी जी का निधन हो गया तो सकुंतला चौधरी जी दोस्तो ये स्वतंता सेनानी थी और समाजिक कारेकरता थी इनका अभी हाल फिलहाल में निधन हो गया है ये भारत के चौथे नागरिक सम्मान पद्म स्री स सम्मानित थी तो इनका अभी हाले में 102 वर्सों की उम्र में निधन हुआ है गांधी वादी थी विचारधारा की और बहुत ही फेमस समाजीक कारेकरता थी सुतन्ता Szenjis s 않ani भी थी 102 वर्सों की उम्र में इंका निधन हुआ है पदमिसरी इनको 2022 में ही मिलने वाला था यह सकुंतला बाइदेव की नाम से भी जाना जाना जाता था के लिए तो बस दोस्तों ये तो थे हमारे आज के टॉप 10 करेंट अफेर के कुशन्स आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी वीडियो को पसंद आई है वीडियो को लाइक कीजिए सेर कीजिए अपने दोस्तों के पास और हाँ चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं कियो तो चैनल को सब्सक्राइब करो जिससे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन भी आप तक पहुंशता रहे अब बात करेंगे कुश्चन सब्दर देखी आज का पहला कुश्चन आपके लिए दादा सहाफ फागल के इंटरनेशनल अवार्ड 2022 में बेस्ट एक्टरेस का अवार्ड किसने जीता अगला फ्रांस ने कितने सालों के बाद माली से सैन वापसी की घोश्चना की है दोनों कुश्चन के बारे में आपको जो भी पता होगा डेटेल में ज़रूर अंसर करने का प्रयास करना MZTF पर जाकर इसकी क्विज सौल्व कर लेना यही पर आप e-book प्राप्त कर सकते हो हमारे courses प्राप्त कर सकते हो और आप current affairs दो का हिस्सा बन करके अपना current affairs बूश्च कर सकते हैं ओके तो बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों जुड़ने के लिए मिलेंगे एकले दिन की वीडियो में तक लिए नमस्कार जाहें वन्दे मात्रम